सचिन पाइलेट आज जैपुर जिले के कोड़ खावदा में किसान महा पंचायत के जरिये शक्ती प्रदर्शन करने वाले हैं कोड़ खावदा की किसान महा पंचायत में पाइलेट समर्थक बड़ी भीर जुटाने की तैयारियों में जुटे हैं रहुल गान्धी के दोरे में रूपन गडि ट्रेक्टर रैली में पाइलेट के अपमान का मुद्दा उठाने के बाद अब पाइलेट समर्थक लामबद हो गए हैं इसका असर इस महापंचायत पर भी दिखनाताय माना जो रहा है पाइलेट समर्थकों की इस महापंचायत में सीम अशोग गहलोत, पोंग्रेश प्रदेशा, अध्याक्षिप, गोविन सिंग डोटास्रा, सहिद गहलोत, खेमे के कई नेताओं को भी निमंतरन दिया गया है महापंचायत में पाइलेट समर्थक ज्यादतर विधायक जुटेंगे, पाइलेट समर्थक विधायक सोशल मीडिया पर महापंचायत में आने के लिए लोगों को निमंतरन दे रहे हैं पाइलेट समर्थक पिछले 3-4 दिन से जैपुर, दोसा और टोंक के इलाकों में गाउं गाउं जाकर महापंचायत में आने का निमंतरन दे रहे हैं पाइलेट समर्थकों ने किसान महापंचायत में बड़ी भीड जुटाने को प्रतिष्ठा का सवाल बना रखा है राचनीतिक जानकारों के मुताबिक जब से कॉंग्रेस नेता आचार्य प्रमोध कृष्णम ने राहूल के दोरे में पाइलेट के अपमान का मुद्दा उठाया है तब से पाइलेट समर्थक विधायक फिर से लामबद्ध हो रहे है राहूल के दोरे के बाद पाइलेट का ये पहला सारवचनिक कारिकरम है इससे पहले दोसा और बयाना में क्रिशी कानूनों के खिलाफ पाइलेट किसान महा पंचायत कर चुके है बयाना की महा पंचायत में बड़ी संख्या में भीर जुटी थी पाइलेट अपने समर्थक विधायकों के इलाके में केंद्रिय क्रिशी कानूनों के खिलाब किसान महापंचायर कर रहे है। बताया जो रहा है कि बगावत और फिर से सुलह के बाद पाइलेट अप जनता के बीच निकल कर पावर रीगेन का प्रयास कर रहे हैं। एक बड़े बर्ग में पाइलेट अपनी प्रती सहानू भूती पैदा कर उसे राजनी तिक फायदे में बदलने का भी प्रयास करें।